हेलो, इस वीडियो में हम looping statement के बारे में जानेंगे कि looping statement की डेफिनेशन क्या होती है और लूप कितने प्रकार का होता है। इस वीडियो में हम ये जानेंगे। तो सबसे पहले हम looping statement इसकी डेफिनेशन जानेंगे। तो इसकी डेफिनेशन है, जब प्रोग्राम में हमें किसी प्रक्रिया को बार बार दोहराना होता है तब हम looping कंट्रोल statement का प्रयोग करते हैं। लूप का उपयोग बार बार कोड के एक ही ब्लॉक को एग्जीक्यूट करने के लिए किया जाता है जब तक कंडीशन पूरी ना हो जाए। समय और प्रयास को बचाने के लिए एक प्रोग्राम के भीतर दोहराए जाने वाले कार्य को ऑटोमेटिक रिपीटेटिव करने के लिए हम लूप चलाते हैं। अब हम जानेंगे कि लूप कितने प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पे चार तरह के लूप होते हैं। फर्स्ट है for लूप, सेकंड है वाइल लूप, थर्ड है do while loop और फोर्थ है for ईच लूप। तो ये चार तरह के लूप होते हैं। तो इन लूप्स को हम डिटेल में अगली वीडियो में जानेंगे। तो इस वीडियो में हमने looping statement की डेफिनेशन और लूप कितने प्रकार के होते हैं इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।